संस्कृति नमस्कार साथियों, फिर आ गया रविवार और एक बार फिर उसी प्रेम और विश्वास की रीत निभाते हुए मैं हाजिर हूँ आपके समक्ष संस्कृति समाचार दर्पण का इक्यानवेवा अंक लेकर। सूचना स्रोत का कार्यकर्ता हमारा संस्कृति समाचार दर्पण फिर आपके लिए ले आया है सूचनाओं का भंडार। पिछले सप्ताह की कुछ गतिविधियाँ तथा आगामी होने वाले हर एक कार्य से आपको सूचित करवाएँगे। यह समस्त सूचनाएँ विद्यार्थी एवं अभिभावकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। हम अपने सभी श्रोतागणों से आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास रखते हैं कि आप इसी तरह संस्कृति समाचार दर्पण के लिए अपना प्रेम दर्शाते रहेंगे। विलंब ना करते हुए मैं अपने आज के सभी छात्र संवाददाताओं से आग्रह करता हूँ कि वे हमें आज की समस्त सूचनाओं से अवगत करवाएँ।
तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे के दिन सिख पंथ के दसवें गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। इसके साथ ही इस दिन को मनाना शुरू किया गया था। आज ही के दिन पंजाबी नए साल की शुरुआत भी होती है। देश के कुछ हिस्सों में वैसाखी का त्यौहार को फ़सलों के पर्व के रूप में भी मनाया जाता है, क्योंकि इस समय रबी की फ़सल पककर पूरी तरह तैयार हो जाती है और यही कटाई का समय भी होता है। वैसाखी के त्यौहार को हर जगह अलग अलग नामों से जाना जाता है। असम में इसे बिहू, बंगाल में नवावर्षा, केरल में पूरम विशु के नाम से लोग इसे मनाते हैं। अप्रैल को जलियांवाला के अमर शहीदों को भी भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। ज्ञातव्य हो कि अब से 103 साल पहले अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निकट जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 में वैसाखी के दिन जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 के दिन औपनिवेशिक ताकतों की अंधाधुंध गोलीबारी में सैकड़ों लोग मारे गए। इस दिन रोलेट एक्ट का विरोध करने के लिए एक सभा हो रही थी, जिसमें जनरल डायर नामक एक अंग्रेज़ ऑफिसर ने अकारण उस सभा में उपस्थित भीड़ पर गोलियाँ चलवा दी, जिसमें 350 से अधिक लोग मारे गए थे और सैकड़ों लोग घायल हो गए थे।
16 अप्रैल का दिन वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया गया। इस अवसर पर विद्यार्थियों हेतु ज्ञानवर्धक प्रश्नोत्तरी का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यार्थियों ने गूगल फॉर्म के माध्यम से भाग लेकर अपनी सहभागिता दर्शाते हुए न केवल बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, बल्कि देश विदेश ऐतिहासिक सौंदर्य के विषय में जानने का भी अवसर प्राप्त किया।
प्रति विद्यालय सदैव ही नवाचार के साथ अपने विद्यार्थियों का बहुमुखी विकास करने हेतु वचनबद्ध रहा है। इस संदर्भ में विद्यार्थियों के लिए नव प्रशिक्षित शिक्षकों के सानिध्य एवं संरक्षण में विद्यार्थी खेल खेल में पढ़ाई के साथ साथ अन्य जीवन उपयोगी गतिविधियाँ भी सीख रहे हैं। इस संदर्भ में विद्यार्थी मौसमी फलों के विषय में ज्ञान विभिन्न चीज़ों को एक दूसरे से अलग करना, उनके गुणों को एवं महत्व को समझना तथा उन्हें उपयोग करने का तरीका सीखना आदि। संस्कृति विद्यालय अपने आँगन में नौनिहालों के लिए समय समय पर रुचिकर ढंग से पढ़ाने लिखाने के तरीके को अपनाता है। इसीलिए विद्यार्थी यहाँ खुशी खुशी आना पसंद भी करते हैं।
जैसा कि विदित है कि दिन प्रतिदिन गर्मी बढ़ती जा रही है और शीघ्र ही विद्यालय के विद्यार्थियों हेतु ग्रीष्मकालीन अवकाश की घोषणा की जा सकती है। अतः विद्यालय अपने विद्यार्थियों को अध्ययन अध्यापन कार्य से जोड़े रखने की भावना रखता है तथा उन्हें ग्रीष्मकालीन परियोजना कार्य प्रदान करता है। इन परियोजना कार्यों के माध्यम से विद्यार्थी न केवल अपने विषय से जुड़े रहते हैं, बल्कि रोचक ढंग से अपने विषय को सीखने, समझने और प्रस्तुत करने का तरीका भी सीखते हैं। इन परियोजना कार्यों में प्रदान किए गए कार्य का मूल्यांकन भी किया जाता है तथा उसके अंक विद्यार्थियों के वार्षिक परीक्षा परिणाम में भी जोड़े जाते हैं। अतः विद्यार्थियों से निवेदन है कि वह भी अपना परियोजना कार्य निर्धारित समय पर पूर्ण कर अपने विषय संबंधित शिक्षक शिक्षिकाओं के पास जमा करावे एवं अधिक जानकारी हेतु अपने कक्षा व्हाट्सएप ग्रुप का अवलोकन करते रहें।
21 अप्रैल गुरुवार से कक्षा एक से 12 तक के विद्यार्थियों के साइक्लिक टेस्ट वन का शुभारंभ होने जा रहा है, जिसमें विद्यार्थियों को अभी तक कराए गए अध्ययन अध्यापन का जायजा लिया जाएगा तथा उसी से संबंधित प्रश्न उनके प्रश्न पत्र में पूछे जाएँगे। अतः विद्यार्थियों से निवेदन है कि वह इन परीक्षाओं में अवश्य रूप से शामिल हों, ताकि उन्हें अपने विषय संबंधित ज्ञान का स्तर पता चल सके। ज्ञातव्य हो कि इन परीक्षा में प्राप्त अंक आपके मुख्य परीक्षा परिणाम में भी जोड़े जाएँगे।
18 अप्रैल सोमवार को सत्र 2021-22 के कक्षा दसवीं बोर्ड के विद्यार्थियों के प्री बोर्ड टू की परीक्षाओं का परीक्षा परिणाम घोषित किया जाएगा। इस हेतु विद्यार्थियों को अपने माता-पिता के साथ विद्यालय में आना अति आवश्यक होगा, ताकि विद्यार्थी और माता-पिता दोनों ही अपने बच्चे के वर्तमान शैक्षणिक स्तर से परिचित हो सकें, साथ ही विषय संबंधित कठिनाइयों पर भी चर्चा कर सकें। इससे विद्यार्थियों का मनोबल बढ़ेगा तथा माता-पिता का भी उन्हें सहयोग प्राप्त होगा। इसी के साथ विद्यार्थियों को उनकी मुख्य बोर्ड परीक्षा के प्रवेश पत्र भी प्रदान किए जाएँगे। अतः विद्यार्थियों से निवेदन है कि वह विद्यालय द्वारा निर्धारित समय सारणी अनुसार आवश्यक रूप से अपने माता-पिता के साथ स्कॉलर्स विंग पर उपस्थित हों।
विद्यालय के सभी विद्यार्थियों एवं अभिभावकों को सूचित किया जाता है कि वह विद्यार्थी जिन्होंने विद्यालय में अभी नवीन प्रवेश प्राप्त किया है तथा विद्यालय के वह विद्यार्थी जिन्हें नवीन स्पोर्ट्स यूनिफॉर्म की आवश्यकता है, वह अपने कक्षा अध्यापक के पास अपने नाम लिखवा दे। विद्यालय में स्पोर्ट्स यूनिफॉर्म उपलब्ध है।
विद्यालय के समस्त विद्यार्थियों एवं अभिभावकों को सूचित किया जाता है कि सभी कक्षाओं की पाठ्य पुस्तकें बाजार में उपलब्ध हैं। आप सभी अपने अपने निकटतम पुस्तक विक्रेता के पास से विद्यालय का नाम बताकर अपनी पुस्तकों का सेट प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही विद्यालय के विद्यार्थियों हेतु सभी साइज के गणवेश भी उपलब्ध होने लग गए हैं।
इस हेतु आप निकटतम कपड़ा विक्रेता से संपर्क कर विद्यालय द्वारा निर्धारित डिज़ाइन अनुसार अपना गणवेश तैयार करवा सकते हैं। ज्ञातव्य हो कि गणवेश और पाठ्य पुस्तकें एक विद्यार्थी की सबसे बड़ी पूंजी व पहचान होती हैं। अतः शीघ्रातिशीघ्र अपनी पुस्तकें व गणवेश की व्यवस्था करें।
आज के लिए बस इतना ही। हम आशान्वित हैं कि आपको हमारा आज का अंक बेहद पसंद आया होगा। हम पुनः हाजिर होंगे कुछ नवीन खबरों के साथ। तब तक के लिए लेते हैं एक साप्ताहिक विराम। हम हमारे आज के सभी छात्र संवाददाताओं का आभार व्यक्त करते हैं एवं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। विदा लेने से पूर्व उन्हीं पवित्र पंक्तियों को दोहराते हैं, सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोय, यह अभिलाषा हम सबकी भगवान पूरी होए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।